नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको एक नए मल्टी रिचार्ज पोर्टल के बारे में जिसका नाम है Pay4you multi recharge portal. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है Pay4you multi recharge portal, कौन कौन सी इसमें सर्विसेज है, कितना मिलता है आपको इसमें कमीशन और कैसा दिखता है इसका डैशबोर्ड, कितनी लगती है आईडी कॉस्टिंग, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो वीडियो लाऊं उनको नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक। तब चलिए बात कर लेते हैं हम Pay4you multi recharge portal के बारे में। तो सबसे पहले हम आईडी पासवर्ड के साथ जब लॉगिन करते हैं कुछ ऐसा दिखता है हमें डैशबोर्ड, ठीक है, यह है इसका डैशबोर्ड। अब यहाँ पे आपको टोटल नोटिफिकेशन वगैरह, न्यूज़, ऑफर, जो भी रिसेंट ट्रांजेक्शन है वो सब यहाँ पे आपको स्क्रीन के ऊपर ही दिखेंगे। और ऊपर यहाँ पे आपको एक एक करके वर्किंग मेनू मिल जाएंगी और लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे सारे रिपोर्ट के ऑप्शन एक एक करके दी हुई हैं, ठीक है। सबसे पहले हम चले जाते हैं प्रीपेड एंड यूटिलिटी रिचार्ज पे, ठीक है। तो ये बेसिकली एक मल्टी रिचार्ज पोर्टल है, तो इनका मेन फोकस जो है रिचार्ज और बिल पेमेंट के ऊपर ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं कि mobile recharge, DTH, landline, electricity, gas book, insurance, water, broadband, EMI, FASTag और केबल टीवी आदि सारी रिचार्ज और पेमेंट की सर्विस यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे आप, आपको प्लस सिक्स करके मिल जाता है जो दूसरी जो भी सर्विसेज हैं, जैसे म्यूनसिपलिटी पेमेंट है, म्यूनसिपलिटी टैक्स है, सब्सक्रिप्शन फ़ी है, हाउसिंग सोसाइटी पेमेंट है, हॉस्पिटल है, इन सब का पेमेंट जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो जो भी सर्विस का आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, यूज़ करना चाहते हैं, आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करके उनका यहाँ पे यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ऊपर यहाँ पे एक एक करके मेनू आपको मिल जाएंगे, जैसे फाइनेंशियल का, टूर्स एंड ट्रैवल्स का, गिफ्ट कार्ड का, सिक्योरिटी का और ई कॉमर्स का, ये सारी सर्विसेज यहाँ पे आपको ऊपर मिल जाएंगी। और रिपोर्ट के लिए यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में दी हुई है एक एक करके ऑप्शन, हम इसे देख लेते हैं। सबसे पहले है प्रीपेड एंड यूटिलिटी का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रीपेड एंड यूटिलिटी में कितने रिचार्ज या बिल पेमेंट आदि हुई है। उसके बाद फाइनेंशियल सर्विस है, ट्रैवल होटल है, ई कॉमर्स है, सिक्योरिटी सर्विस है, गिफ्ट कार्ड है। इसके नीचे मिल जाता है आपको वैलेट से रिलेटेड जो भी रिपोर्ट है वो, ठीक है। ये रिक्वेस्ट मैनुअली है, यहाँ पे ऐड बाय यूपीआई है, यूपीआई के माध्यम से आप यहाँ पे वॉलेट में बैलेंस ले सकते हैं और ऐड बाय गेटवे भी है, तो आप पेमेंट गेटवे के माध्यम से भी यहाँ पे बैलेंस आप यहाँ पे पोर्टल में ऐड कर सकते हैं। तो ओवरऑल यही है इनका डैशबोर्ड। अब चलते हैं हम कमीशन के बारे में। तो यहाँ पे रिटेलर को, रिटेलर का जो कमीशन स्ट्रक्चर है वो है एयरटेल के लिए थ्री परसेंट, वोडाफोन के लिए three point five percent, B S N L के लिए फोर पॉइंट फाइव परसेंट और जियो के लिए three point eight zero percent का कमीशन है। वहीं डी टी एच रिचार्ज के लिए हाईएस्ट कमीशन थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का है, यह है रिटेलर का कमीशन। डिस्ट्रीब्यूटर को यहाँ पे एयरटेल पे थ्री पॉइंट वन परसेंट, वोडाफोन पे three point six percent, B S N L पे फोर पॉइंट एट परसेंट और जियो पे फोर परसेंट का कमीशन है। वहीं डी टी एच रिचार्ज के लिए एक फ्लैट कमीशन है थ्री पॉइंट सेवन जीरो परसेंट सबके लिए, ठीक है। मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर की बात करें तो यहाँ पे एयरटेल पे कमीशन है थ्री पॉइंट टू परसेंट, वोडाफोन पे three point eight percent, B S N L पे फोर पॉइंट एट परसेंट, जियो पे फोर पॉइंट टू परसेंट और डी टी एच या दूसरे रिचार्ज पे, डी टी एच या जो भी रिचार्ज है इन पे थ्री पॉइंट सेवन का फ्लैट कमीशन यहाँ पे है।
आईडी कॉस्टिंग की बात करें तो यहाँ पर रिटेलर आईडी एकदम से फ्री है, इसके लिए आपको एक पैसा नहीं देना है, आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ पे रिटेलर आईडी मिल जाएगा। फिर आप रिचार्ज या बिल पेमेंट से रिलेटेड जो भी सर्विस है इनकी सर्विस का आप यूज़ कर सकते हैं और आप इनकम कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको डिस्ट्रीब्यूटर बनना है तो उसके लिए आपको निन्यानवे रुपये पेमेंट करने होंगे, जहाँ पे आप अनलिमिटेड रिटेलर आईडी बना सकते हैं, वो भी एकदम से फ्री में। मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर की बात करें तो यहाँ पे master retail ID, master distributor ID costing है तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जहाँ पे आप अनलिमिटेड डिस्ट्रीब्यूटर वगैरह क्रिएट कर पाएंगे, रिटेलर भी क्रिएट कर पाएंगे। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि खुद का आपका वाइट लेवल पोर्टल हो तो इसके लिए आपको बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट करने होंगे, जहाँ पे आपका खुद का आपका ब्रांड का एक वाइट डोमेन होगा और पोर्टल होगा, साथ ही साथ आपका खुद का एक मोबाइल ऐप होगा। इसके अलावा अगर आप इन सब सर्विसेज में ऑपरेट करते हैं, काम करते हैं, आप खुद का अपना वेबसाइट में कुछ डेवलपमेंट कराना चाहते हैं, मोबाइल ऐप बनाना चाहते हैं या फिर यूटिलिटी पोर्टल बनाना चाहते हैं, तो आप डायरेक्टली स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर बात कर सकते हैं और आपकी जो भी टेक्निकल क्वेरी है कि क्या कौन कौन सी सर्विस आपको ऐड करनी है, एपीआई इंटीग्रेट कराना है, सिम को इसमें अपना सिम को सिम का सेटअप करना है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो इससे ज़्यादा जो भी जानकारी चाहिए आप इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप के माध्यम से डायरेक्टली कांटेक्ट करके इनसे पूछ सकते हैं। फिर अगर जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ मेरा एक वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आया तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, जय भारत।